Hello guys, this is Vikash. I welcome you all to GS Exams Cracker. लेक्चर में हम cover करेंगे Gyanpeet Award. Gyanpeet Award के बारे में देखेंगे इस बार जो एडिशन हुआ है 58th एडिशन हुआ है Gyanpeet Award का और इसके recipient कौन कौन है वो देखेंगे और थोड़ी history देखेंगे Gyanpeet Award की कि कब से start हुआ है और किस-किस language में दिया जाता है ठीक है अब ही और दूसरा अगर किसी को time कमें किसी के पास तो 1.5 की speed में देख सकता है last में मैंने mcq दे रखे हैं आपको mcq की practice जरूर से करनी है और बताना है आपके कितने सही के हैं comment box में तो चलिए video को start करते हैं जदा time ना लेते हुए देखे इस बाहर का जो edition हुआ है न वो 58th edition हुआ है ज्यानपीट अबॉर्ड का और यह annually दिया जाता है इसके लिए outstanding contribution of Indian literature Indian literature में outstanding contribution के लिए दिया जाता है और कब से start हुआ था 1965 में और इंस्टिटूट कब किया गया था 1961 में किसके द्वारा बारतिय ज्यानपीट की ठीक है तो इंस्टिटूट कब किया गया था 1961 में भारतिय ज्यानपीट के द्वारा और पहला वार्ड कब कि दिया गया था 1965 में किसलिए दिया जाता है आउर्स्टेंडिंग कॉंट्रिविशन टू दा इंडिया लिट्रेचर इंडिया लिट्रेचर में आउर्स्टेंडिंग कॉंट्रिविशन के लिए इस बार का जो एडिशन था वह था 58 एडिशन ठीक है भी अले नेक्स देख लेते हैं अब यह जो दिया जाता है किस में द लेट भी निधिविलिकए देखिस्प। उच्मेंट पूछ लेगे एक्जामी में पढ़ते पता नहीं चलेका इंडेका फॉरनर्स आपना Alces में को यहां रखना है लेज़िए इन्डाम जर्द र्खनाना इस deepen इंडाराकी कि इनन तो आवार्ड इन दा कंट्री कंट्री में हाइस लिटरी आवार्ड है यह ठीक है तो चलिए नेक्स देखते हैं आगे क्या है अब जिसको यह प्राइज मिलता है उसको क्या 11,00,000 टैस की साइटेशन एक प्राउंज रिप्लिका वांग देवी की सॉरी बढ़ी एक प्राउंज र प्राउंज की रिप्लिका वो मिलती है उनकी गॉडडेस ओफ लर्निंग बोला जाता है जयूँ इतमें ध्यान रखना है 11,00,000 का एस आवार्ड इक्साइटेशन और ब्राउंज रिप्लिका वांग देवी सरस्वती की तिने गॉडड़ेस ओफ लर्निंग बोला जाता है स् फेस्ट इंग्लिस लेंग्वीज राइटर थे जिन्हों नहीं ये अवर्ट जिया था अमिताप घोष नाम दियान रखना है इनका पस्ट इंग्लिस लेंग्वीज राइटर थे आपिता अवर्ड मिला था 2018 मैं यह लिए फिफ्टी एट जो ग्यान पीट वाट है उनके रइसीपेंट कौन है इस बार जो सेग्ड टाइम तो संस्कृत को मिला है और फिफ्ट टाइम उर्दू को मिला है सेकंड टाइम संस्क्रिट को मिला है और फिफ्ट टाइम उर्दू को गुल जार अब रैसी पेंट देख लेते हैं गुल जार की रिनाउंड उर्दू पोईट है इनका जर्म 1935 में हुआ था और इन्हें कुछ अवार्ड और भी मिल चुके हैं जैसे कि साहित्यक आदमी अवा दोजार तेरा में और पदम भूशन 2004 में यह वार्ड भी नहीं मिल चुके हैं थुड़ा ध्यान रखे हूं जोई नेक्स देखते हैं रामभद्राचारे जी रामभद्राचारे जी क्या हैं पॉली गलोट हैं इन्हें बहुत सारी लैंग्विजिस आती हैं इन्हें 22 लैंग गुरू थे रामणनदाचारे रामणनदा सेक्ट के उनमें से एक हैं सिंस 1982 से कॉंट्रिब्यूशन क्या है पोईट है राइटर है संस्किर्ट में हिंदी के अवधी और मराथी अवार्ड मिल चुका है इन्हें पदम भी भूशन भी मिला है 2015 यह भी ध्यान रखना है नेक् कुछ पास्ट के जो रैसिपेंट थे उन्हें देख लेते हैं फस्ट रैसिपेंट कौन थे जी संकर कुरूप उनकी पोयम थी वोदा कूछल दबंबू फ्लूट दबंबू फ्लूट देखते हैं 56 जो 56 रैसिपेंट थे वो थे नीलामानी फूकन जूनियर असामी राइटर थे नीलामानी फूकन जूनियर असामी राइटर थे 57 जो रैसिपेंट थे वो थे नामुदर मौजो और स्टोरी राइटर है नॉवलिस्ट और स्क्रीन प्ले राइटर है कम्यूनिस्ट एंड एफिलियेशन्स 57 थे एक बार ना थोड़ा धिहान रखना नामुदर मौजो ए ये बार ना करंड कर ना पूच की पिछले साल वाला पूच लेता है ठीक है तो 57 फस्ट और 58 ये आपको ध्यान रखना है 58 में ये दो लोगों को मिला था ठीक है गुलजार जी की उर्दू पोईट है और दूसरे है रामदराचारे जी तो पोईट और राइटर है संस्कृत हिंदी और अब्धी और मराथी इने 22 लेंगवेज आती है तो थोड़ा इसके बारे में ध्यान रखे है ठीक है बई जो अभी रिसेंटली जो रेसिपेंट है 58 के ज्यान पीट अवार्ड के उनका थोड़ा ध्यान रखे है सॉरी बई ये multiple choice questions है आप जरूर से लगाई नहीं देख लीजिए आप questions एक बार ठीक है बई आपको जरूर से लगाने है ये question number 5 और अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो भाई like, share और subscribe जरूर करें देखिए अब वीडियो आएंगी तो आप चैनल को subscribe जरूर से कर लें ठीक है question number 8 तो भाई अब हम वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और अगर content पसंद आया, वीडियो पसंद आ लिए तो चैनल को जरूर से subscribe करें तो चलिए अब वीडियो को यहीं पे end करते है